यहां पे कह रहा है कि अगर हम इस नंबर को एक्सपेंड करेंगे इतनी बार, तो यूनिट प्लेस पे कौन सा डिजिट आएगा, यहां पे जो नंबर है सबसे पहले उस नंबर को हम लोग लिख लेते हैं, अब इसको एक्सपेंड इतनी बार करना है आपको, तो अगर इनका पावर मल्टिप्लाई करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 945, अब यहां पे जब हम यूनिट प्लेस पे डिजिट बताएंगे, तो बस आप यूनिट प्लेस के जो नंबर हैं, उसी को इतनी टाइम्स मल्टिप्लाई करके आप चेप कर सकते हो कि यहां पे यूनिट प्लेस पे कौन सा डिजिट आएगा, we first find out after writing the exponent of 2, we get how many type of number at unit place, अगर 2 के आप exponent लिखोगे, तो 2 के पावर 1 करने से unit place पे 2 आता है, पावर 2 से 4 आता है, पावर 3 से 8 आता है, पावर 4 करोगे 16 आएगा, means unit place पे 6, और पावर 5 करोगे तो 32 आएगा, means unit place पे 2, means इस 4 नंबर के बाद यह पाचमा नंबर फिर से repeat होना इस start हो रहा है, तो आप देख लो पहले इस 945 में यह 4 का set कितनी बार बन सकता है, तो अगर इसको हम 4 से divide कर दें, तो आपको मिल जाएगा 2, 3 and 6, और एक यहाँ पे बच जाएगा, means इस नंबर को आप लिख सकते हो, 2 to the power, 236 times यह 4 का group, और 2 के power 1, means 236 times से आपको 4 नंबर के set मिलेंगे, मतलब यह नंबर end होगा with the unit digit 6, अब इसके बाद एक 2 का multiply और करना होगा, और जब इसके बाद एक बार हम उस नंबर को और multiply कर देंगे, फिर 5 नंबर आ जाएगा, और जहाँ पे यह unit place पे end होगा 2 के साथ, इसलिए आपका answer हो हो जाएगा 2, इसलिए A सही है,